नमस्कार, Adhikar Express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। हमारे देश में स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत ग्राम पंचायत के विकास कार्यों को करने के लिए जिले को कई विकास खंडों या प्रखंडों में बांटा गया है तथा इन विकास खंडों में एक बीडीओ यानी विकास खंड अधिकारी की नियुक्ति के साथ ही बीडीओ के नेतृत्व में एडीओ यानी सहायक विकास अधिकारी समेत विभिन्न अधिकारियों की भी नियुक्तियां की गई हैं, जो पंचायत विभाग की योजनाओं को ग्राम पंचायत स्तर पर लागू करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इनमें से एक महत्वपूर्ण तकनीकी अधिकारी अवर अभियंता या जूनियर इंजीनियर होता है, जो ग्राम पंचायत में होने वाले विकास कार्यों की आकलन रिपोर्ट बनाने के साथ ही नक्शा यानी मानचित्र व मेजरमेंट बुक तैयार करने का कार्य करते हैं। हालांकि हो सकता है कि आज भी काफी लोगों को पता ही नहीं हो कि अवर अभियंता कौन होता है, उसके दायित्व तो क्या होते हैं एवं उसकी योग्यता क्या होती है। यदि आप भी नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, चलिए आपको बताते हैं। चलिए सबसे पहले हम आपको विस्तार से बताते हैं कि विकास खंड में कार्यरत अवर अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर कौन होता है। हर प्रदेश के जिले के अंतर्गत कई विकास खंड होते हैं। इन विकास खंडों में कई ग्राम पंचायतें होती हैं। इन ग्राम पंचायतों में इंटरलॉकिंग, खड़ंजा, सीसी रोड, भवन निर्माण, नाली, बाउंड्री वाल आदि के तकनीकी कार्य को देखने के लिए पंचायत विभाग के द्वारा अवर अभियंता की नियुक्ति की जाती है। अवर अभियंता या कनिष्ठ अभियंता का अंग्रेजी में अर्थ जूनियर इंजीनियर होता है। हालांकि सामान्यतः लोग जूनियर इंजीनियर को जेई के नाम से अधिक संबोधित करते हैं। अवर अभियंता विकास खंड का समूह ग स्तर का यानी सी ग्रेड का सिविल इंजीनियर होता है। इसकी नियुक्ति पंचायत विभाग के द्वारा विकास खंड में की जाती है। यह विकास खंड अधिकारी के अंतर्गत कार्य करने वाला एक अराजपत्रित अधिकारी होता है। अवर अभियंता ही गांव में होने वाले विकास कार्यों की आकलन रिपोर्ट बनाने के साथ ही नक्शा यानी मानचित्र व मेजरमेंट बुक तैयार करते हैं। और अभियंता को कुछ वर्षों की सेवा के पश्चात वरिष्ठता के आधार पर पदोन्नत करके उपखंड के स्तर पर सहायक अभियंता यानी असिस्टेंट इंजीनियर बना दिया जाता है। जहां तक वेतनमान का प्रश्न है तो उत्तर प्रदेश में अवर अभियंता को वेतन बैंड 9,300 से 34,800 रुपये तथा ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये मिलता है तथा विभिन्न प्रकार के भत्ते जैसे महंगाई भत्ता, मकान किराया भत्ता, मेडिकल स्पेशल अलाउंस आदि दिए जाते हैं।
अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि अवर अभियंता या जूनियर इंजीनियर के कार्य यानी दायित्व तो क्या होते हैं। अवर अभियंता ग्राम पंचायतों में इंटरलॉकिंग, खड़ंजा, सीसी रोड, सामुदायिक भवन, नाली, बाउंड्री वाल, पानी की टंकी, गौशाला, शमशान घाट एवं कब्रिस्तान आदि के निर्माण में लगने वाले सामानों का मेजरमेंट बुक रिपोर्ट तैयार करते हैं। ग्राम पंचायतों में मनरेगा, जल संरक्षण तथा सांसद एवं विधायक निधि से होने वाले निर्माण कार्यों को सड़क आदि का एस्टीमेट एवं मेजरमेंट बुक तैयार करते हैं। इसके अतिरिक्त जल संचयन, जल संरक्षण, बोरिंग, वाटर हार्वेस्टिंग, सॉकपिट, कुआं, चेक डैम, सिंचाई, नाली, नाला खुदाई, तालाब आदि के कार्यों को भी देखते हैं। उदाहरण के रूप में जैसे किसी पक्की सड़क का निर्माण होना है तो अवर अभियंता इस चीज़ का आकलन करते हैं कि सड़क के निर्माण में कितनी बालू लगेगी, कितनी गिट्टी लगेगी, कितना सीमेंट लगेगा एवं इसके निर्माण में कितनी मजदूरी लगेगी। इसका आकलन करते हैं और फिर इसका मेजरमेंट बुक यानी एस्टीमेट तैयार करते हैं। इसके बाद सड़क के निर्माण की रिपोर्ट तैयार करके विकास खंड के बीडीओ यानी विकास खंड अधिकारी को सौंपते हैं। इतना ही नहीं, जब सड़क का निर्माण होने लगता है तो वह उसकी निगरानी एवं देखरेख भी करते हैं। और अभियंता मेजरमेंट रिपोर्ट को विकास कार्य होने के तुरंत बाद ही तैयार करते हैं, जिससे ग्राम प्रधानों को तत्काल उसका भुगतान मिल सके। और अभियंता ही गांव में होने वाले विकास कार्यों की आकलन रिपोर्ट बनाने के साथ ही नक्शा यानी मानचित्र व मेजरमेंट बुक भी तैयार करते हैं। यदि ग्राम प्रधान चाहें तो ग्राम पंचायतों में होने वाले विकास कार्यों की एमबी व एस्टीमेट आदि संबंधी कार्यों के लिए इनसे संपर्क कर सकते हैं। हालांकि ग्राम पंचायत के लिए स्वीकृत कार्यों में हमेशा देरी होने का आरोप लगता रहता है। कई ग्राम प्रधानों का आरोप है कि कमीशन के चक्कर में कई जूनियर इंजीनियर कार्य की मेजरमेंट बुक रिपोर्ट को लटकाने की कोशिश करते हैं। आपको बता दें कि ग्राम पंचायतों में होने वाले विकास कार्यों में लागत रिपोर्ट, मेजरमेंट बुक व नक्शा आदि मानचित्र को बनवाना अनिवार्य होता है। इसके बिना शासन की ओर से संबंधित कार्य की मद में कोई भुगतान नहीं किया जाता है। अब यदि आप अवर अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर की योग्यता के विषय में जानना चाहते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि इसके लिए सरकार ने कौन-कौन सी योग्यताएं निर्धारित की हैं। इस पद के लिए आयु सीमा की बात करें तो योग्य आवेदकों की आयु कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष तक होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को सरकारी मानदंड के अनुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाती है, जबकि इस पद के लिए मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से इंजीनियरिंग में डिप्लोमा प्राप्त कर चुके अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं।
वहीं राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में अवर अभियंता या कनिष्ठ अभियंता की भर्ती के लिए बी यानी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग एवं बीटेक यानी बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी के डिग्रीधारियों को योग्य माना जाता है। मुझे आशा है कि विकासखंड में कार्यरत अवर अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर के विषय में अब तक दी गई विस्तृत जानकारियों से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा। जहां तक इन अवर अभियंताओं की भूमिका का प्रश्न है तो आजकल इन अवर अभियंताओं पर ग्रामीण बहुत गंभीर आरोप लगाते हैं। उनका कहना है कि अवर अभियंता ग्राम प्रधान एवं ग्राम पंचायत अधिकारी यानी सचिव से मिलीभगत करके ग्राम पंचायतों में हो रहे निर्माण कार्यों में खुलेआम भ्रष्टाचार कर रहे हैं। खराब गुणवत्ता एवं कागजों पर ही सामुदायिक भवनों, सड़कों, नालियों आदि का निर्माण करा के सारा पैसा डकार जा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर विडंबना यह है कि जब ग्रामीण इस मामले की लिखित शिकायत करने विकास खंड एवं जिले के अधिकारियों के पास जाते हैं तो उनकी सुनवाई नहीं होती है। यदि कभी-कभी मामले की सुनवाई हो भी जाती है तो अवर अभियंता के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं होती, जिसके कारण वे हताश एवं निराश होकर घर बैठ जाते हैं। उनको समझ में नहीं आता है कि आखिर करें तो क्या करें, जाएं तो कहाँ जाएं। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।